Module 105 treatment for separation anxiety disorder. इसमें पहले बात हम करेंगे फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट की और बिहेवियरल थेरेपी की। सो फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट जो है उसके अंदर उनको जो फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट होती है, ऑलवेज़ रिमेंबर जब भी बच्चे आपके पास आते हैं उसमें फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट हम कभी भी फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट को रेफ़र नहीं करते अंटिल के अनलेस हमें ये लगे कि बच्चा जो है वो सेटल डाउन नहीं हो रहा, ठीक है। और अगर जो आमतौर पर सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर है अगर उसके ऊपर थेरेपी वर्क ना करे तो हम उसे जो है साइकेट्रिस्ट को जो है रेफ़र करते हैं और उसके लिए आमतौर पर जो है एंटी एंजाइटीज़ जो हैं आमतौर पर प्रिस्क्राइब की जाती हैं। Then we will talk about the behaviour therapy. Behaviour therapy की मल्टीपल टेक्निक्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हो, उसमें से चंद एक जो हैं वो हम डिस्कस करेंगे, uh, जिसमें सबसे पहली चीज़ जो है वो रिलैक्सेशन एक्सरसाइज है। रिलैक्सेशन एक्सरसाइज जो है उसके हेल्प से हम बच्चे को डीप ब्रीथ करना सिखाते हैं, जिसकी हेल्प से उसका जो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो लेवल होता है बॉडी के अंदर वो ठीक हो जाता है, ठीक है। क्योंकि जिस वक्त बच्चा को एंजाइटी होती है और उसके फिज़िकल सिम्टम्स आना शुरू होते हैं तो बेसिकली वो शैलो ब्रीथ कर रहा होता है। तो it is very important to tell him और हर कि जो डीप ब्रीदिंग है वो उसको स्टार्ट uh, करे। इसके साथ साथ आप उसे इमेजरी भी करा सकते हो, यानी किसी ऐसी प्लेस पे ले जाओ जहाँ वो टॉयज़ के साथ प्ले कर सके, किसी पार्क में मूव कर सके, तो you can also do those things too. Then हम वीवो डिसेंसिटाइजेशन जो है वो इन केसेस में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। uh, वो किस तरह कि आप उसको रियल लाइफ में मिसाल के तौर पर पहले उसे कहते हैं कि ठीक है आप क्लास के अंदर बैठो, मदर आपकी बाहर बैठेंगी, ठीक है, यानी आप उसका एक हायरार्की डेवलप कर लेते हो। फिर जब वो मदर जो है वो बाहर बैठेंगी उसके बाद आप कहते हो कि ओके आप क्लास में बैठो, मदर आपके साथ वाली क्लास में बैठेंगी, ठीक है। तो इस तरह वीकली बेसिस के ऊपर ग्रेजुअली जब बच्चा जो है वो मेंटली रेडी हो जाता है for moving on the next stage, तो आप ये एक्सपोजर जो है उसको देते जाते हो ताकि वो आहिस्ता आहिस्ता उस सिचुएशन में और उस आ, जो सेटअप है स्कूल का उसके अंदर एब्जॉर्ब हो सके। Then we can also do the contingency management. आप कंटिजेंसी मैनेजमेंट जो है वो घर में भी की जा सकती है, वो स्कूल में भी की जा सकती है। घर में हम कैसे करेंगे कि अगर बच्चा जो है वो स्कूल जा रहा है, यानी पॉजिटिव बिहेवियर, वो बिहेवियर जिसको हम डेवलप कराना चाह रहे हैं वो जा रहा है, वो स्कूल जाना शुरू हो गया है, तो हम उसके उस बिहेवियर को क्या करेंगे, रीइंफोर्स करेंगे। रीइंफोर्समेंट किस फॉर्म में मिल सकती है, प्रेस किया जा सकता है, उसे कोई टेंजिबल चीज़ दी जा सकती है, उसको कहीं बाहर लेकर जाया जा सकता है। जो भी उसका आपने रीइंफोर्सर आइडेंटिफाई किया, आप उसके साथ उसे कंटिंजेंट कर सकते हो। इसी तरह अगर वो बच्चा स्कूल नहीं जा रहा तो आपने क्या करना है, तो डेफिनेटली जो उसका नेगेटिव बिहेवियर है उसको आपने रीइंफोर्स नहीं करना, बल्कि आपने क्या करना है, आपने रिमूवल ऑफ पॉजिटिव स्टिमुलस करना है। यानी अगर आ, हम उसको जिस तरह अगर वो टीवी देख रहा है तो हम उसे कहेंगे कि उसने उस दिन टीवी नहीं देखना। अगर वो ये कंप्लेन कर रहा है कि वो सिक है, उसके स्टमक में पेन है, तो आप उसे कहोगे okay you are not allowed to go to watch TV, बल्कि आपने सारा दिन बेड पे रहना है। तो इस तरह जो है उसके बिहेवियर को डिफरेंट कॉन्सिक्वेंसेस के साथ कंटिंजेंट करके uh, तो उसका बिहेवियर जो है उसको चेंज किया जाएगा। देन द मॉडलिंग, मॉडलिंग एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है uh, कोई भी बिहेवियर लर्न करने के लिए। तो इसके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि बच्चे को आमतौर पे हम कहते हैं कि सिंबॉलिक मॉडलिंग जो है वो बच्चे अगर यूज़ करें उनके साथ तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से रिस्पॉन्स करते हैं। यानी कोई कार्टून करेक्टर होता है, आप कार्टून करेक्टर को जो है वो दिखाओ बच्चे को और उसे कहो कि आप इस कार्टून करेक्टर में देखें कि बच्चा स्कूल जा रहा है, ये किस तरह अपने फ्रेंड्स के साथ प्ले कर रहा है, तो इस तरीके से वो लर्न करता है। इसी तरह आप उसको लाइव मॉडलिंग भी दे सकते हो, जिस तरह डिफरेंट बच्चे स्कूल में होते हैं उसे कहते हो कि देखो सारे बच्चे बैठे हुए हैं, you can also sit along with them, तो इस तरह जो लाइव मॉडलिंग है वो भी की जा सकती है। इसके साथ साथ ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर घर में किसी का ऐसा आ, आ, है पैटर्न जिसमें वो सेपरेशन एंजाइटी के सिम्टम्स शो करता है, यानी मदर को बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है अगर कोई घर लेट आए और उसकी वजह से बच्चे के अंदर ये सेपरेशन एंजाइटी डेवलप हो रही है, तो मदर को भी वहाँ पर आ, जो साइकोलॉजिकल हेल्प है उसकी ज़रूरत होती है। तो ये बहुत सारी टेक्निक्स में से चंद एक टेक्निक्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हो उन बच्चों के साथ जो कि सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर को मैनिफेस्ट कर रहे हों। Thank you.